हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल laddugopallife में। तो आज हम ये ड्रेस बनाने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर तीन कलर का ऊन ले रखा है, तो ये मैं तीन कलर का ड्रेस बनाऊंगी। तो सबसे पहले हम ये ऑरेंज कलर इस्तेमाल करेंगे। तो इससे मैं यहाँ पर ये देखिए चैन बनाऊंगी। तो ऐसे मैंने क्रोशिया हुक में इस तरह ऊन को फंसा लिया है और फिर ऐसे घुमा करके यहाँ पर एक फंदा बना लिया। तो ये देखिए हमारा फंदा बन गया। अब हम यहाँ चैन बनाएंगे। तो इस तरह ये मेरी तीन चैन हो गई, चार पाँच छः, इस तरह मैं यहाँ पर बीस चैन बनाऊंगी। मैंने यहाँ पर बीस चैन बना लिया है। अब इस बीस चैन में ये देखिए यहाँ पर एक चैन और हमने बना लिया, इक्कीस हो गई। अब यहाँ पर हम दो चैन छोड़ेंगे, तीन चैन छोड़ेंगे और चौथी वाली पे हम यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरह ये देखिए अब ये दूसरी हमने डबल क्रोशिया बना लिया, ये तीसरी डबल क्रोशिया हो गई। तो इस तरह मेरी यहाँ पर चार डबल क्रोशिया हो गई। एक हमारा वो जो तीन चैन हमने छोड़ा था उसको भी हम डबल क्रोशिया ही मानेंगे। तो यहाँ पर मेरी ये चार डबल क्रोशिया हो गई। अब ये मेरी पाँच हो गई। इस तरह ये मैं पूरी यहाँ पर बीस डबल क्रोशिया बना लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर ये मेरी बीस डबल क्रोशिया बन गई है। और अब इसको हम दूसरी रो बुनेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए पहले मैंने यहाँ पर दो चैन बनाया, उसके बाद ये ऊन को पीछे से ऐसे लपेट लिया है और यहाँ पर हमने ये दूसरी डबल क्रोशिया बना लिया। और इस ऊन को हम इसी में ऐसे लेते हुए दबाते हुए चले जाएंगे ताकि ये हमारा दिखे ना। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक चैन बनाई है, उसके बाद एक चैन में दो डबल क्रोशिया बनाई है। ये अब दूसरी वाली चैन में इसी तरह हम डबल क्रोशिया ही बनाएंगे, एक चैन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। और इसी तरह बनाते हुए हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। तो देखिए मेरा वीडियो थोड़ा नीचे हो रहा है, इसलिए मैं मैं आपको बता रही हूँ कि एक चैन में हमें दो डबल क्रोशिया बनाना है। ये तो इस तरह हमारे पास ये पूरी रो हम दो डबल क्रोशिया बुन करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर ये दूसरी रो कंप्लीट कर ली है, जिसमें एक चैन में दो डबल क्रोशिया मैंने बनाया हुआ है।
पूरे में इसी तरह तैयार कर लिया है। सिर्फ लास्ट में एक एक डबल क्रोशिया है, लास्ट में हमने दो नहीं बनाई हुई है। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो चैन लिया, उसके बाद यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बुन लिया। ये दूसरी वाली चैन में भी एक मैंने बुन लिया है। तो यहाँ पर हमारे ये तीन हो गई, ये चौथी हमारी डबल क्रोशिया हो गई। ये पांचवी में इस तरह हम दो, एक चैन में दो डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो बुना है और अब यहाँ पर देखिए एक बुना, दूसरी चैन में दूसरा डबल क्रोशिया बुन लिया। इस तरह यहाँ पर मैंने तीन डबल क्रोशिया सिंगल एक चैन में एक डबल क्रोशिया बुना हुआ है। और यहाँ पर देखिए एक चैन में दो डबल क्रोशिया बुनेंगे। फिर ये देखिए एक बुन लिया मैंने, उसके बाद ये दूसरा बुन लिया, फिर ये तीसरा। अब चौथी वाली चैन में हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बुनेंगे इस तरह। इसी तरह ये पूरी रो हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं इसको पूरा कंप्लीट कर ले रही हूँ, फिर आगे बताती हूँ कि क्या करना है। तो ये मैंने देखिए यहाँ पर ये तीसरी रो बुन लिया है। तो यहाँ पर हमारे पास टोटल छियालीस डबल क्रोशिया है, ये मैंने गिन लिया है। तो यहाँ पर मेरे पास छियालीस है। तो अब छः डबल क्रोशिया हम आगे आगे बुनेंगे, जिधर खुला हुआ साइड है छः बुनेंगे। उसके बाद स्लीव्स के लिए हम यहाँ पर ग्यारह डबल क्रोशिया, ग्यारह चैन छोड़ेंगे और पीछे हम बारह डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो इस तरह हमने ये पूरा मेजर तैयार कर लिया है कि कितना कहाँ पे हमें रखना है। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने दूसरा कलर का ऊन लगा लिया है। तो ये मैंने देखिए यहाँ पर छः डबल क्रोशिया बुन लिया है, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरह मैंने यहाँ पर छः बुन लिया है। अब यहाँ पर देखिए मैं ग्यारह चैन छोड़ूंगी गिन करके। अब बारहवीं चैन में इसको एक डबल क्रोशिया बुन दूंगी जी, इस तरह। तो ग्यारह चैन हमने वहाँ पर छोड़ दिया। अब यहाँ हम बारह डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो यहाँ पर हमने छः बुना है तो पीछे की साइड हमें बारह डबल क्रोशिया बुनना है। तो इस तरह देखिए मैंने ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, और इसी तरह मैं यहाँ पर बारह डबल क्रोशिया बुन ले रही हूँ, फिर आगे बताती हूँ कि क्या करना है। देखिए मैंने यहाँ पर बारह बुन लिया है, दो चार छः दो आठ दस दो बारह। अब यहाँ पर हम फिर देखिए ग्यारह चैन गिन करके यहाँ ग्यारह चैन छोड़ेंगे। अब बारहवीं चैन में हम फिर से डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये यहाँ पर हमने ये डबल क्रोशिया बुन दिया। अब यहाँ पर हम छः डबल क्रोशिया बुन देंगे। ये हो गया हमारा दो, ये हो गया हमारा तीन और ये चार, ये पाँच और लास्ट में ये छः। तो ये हमारे दोनों साइड छः छः हो गए, बीच में बारह हो गए। और जो स्लीव्स के लिए हमने आस्तीन के लिए छोड़ा है तो यहाँ पर हमने ग्यारह चैन छोड़ा है। तो ये हमारी चौथी रो में स्लीव से अलग हो गई है। ये देखिए मैं एक बार फिर से आपको समझा दे रही हूँ। यहाँ पर हमने ग्यारह चैन छोड़ी है और यहाँ हमने बारह डबल क्रोशिया बुना है और आगे हमने चार छः चैन छः डबल क्रोशिया बुना हुआ है। ये मैं छः नंबर के कान्हा जी के लिए बना रही हूँ, जो आसानी से आप पाँच और छः को पहना सकते हैं। सात नंबर को भी आ जाएगी लेकिन थोड़ा टाइट होगी। तो अब देखिए यहाँ पर हम, ये देखिए मैंने यहाँ पर पूरे चैन में डबल डबल क्रोशिया बुन लिया है। एक चैन में दो डबल क्रोशिया, एक चैन में दो डबल क्रोशिया। तो इस तरह ये हमारी ये वाली रो कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, तो इसको हम यहाँ पर जोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ पर मैं इसे सिंगल क्रोशिया से यहाँ पर जोड़ दूँगी। ये ऐसे लिया, उसके बाद हम ये ऐसे निकाल देंगे। तो ये हमारा यहाँ पर जुड़ गया है। अब देखिए मैं यहाँ पर डिज़ाइन बनाऊंगी नीचे घेर के लिए। यहाँ से हमारा घेर स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप सिर्फ चोली ही बनाना चाहते हैं तो आप इतना ही छोड़ दीजिए, तो इतनी भी चोली बहुत अच्छी लगेगी। लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा घेर बनाऊंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये दो चैन बना लिया है, ये दो चैन बन गई। अब यहाँ हम यहाँ पर हर एक चैन में एक एक डबल क्रोशिया बुनना है। तो ये वाली रो हम पूरी एक सिंगल डबल क्रोशिया से तैयार कर लेंगे। ये देखिए एक चैन में एक डबल क्रोशिया, इस तरह करके हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है।
तो चलिए मैं ये रो कंप्लीट कर ले रही हूँ, फिर आगे बताती हूँ कि क्या करना है। ये ये देखिए, अब चलिए मैं यहाँ पर देखो, ये यहाँ पर मैंने तीन चैन बना लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर एक, दो, तीन, ये तीन, यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया एक चैन में बनाएँगे। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे क्या करना है कि एक डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और दूसरी वाली में इसे हम अंदर से इस तरह लेकर के यहाँ पर डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक छोड़ेंगे और एक ये बनाया मैंने। अब इसी एक चैन में मैं यहाँ पर चार डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो ये देखिए मेरा तीन हो गया और ये चार हो गया। अब देखिए यहाँ पर ऐसे लिया, अब फिर ये अंदर से इसको क्रोशिया लेंगे और यहाँ पर डबल क्रोशिया बुन देंगे। इसे थोड़ा सा हम बड़ा करके ही बुनेंगे। अब देखिए एक फिर मैंने छोड़ दिया और ये यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये यहाँ पर ये चार हो गए। अब फिर सेम उसी तरह एक छोड़ेंगे और ये दूसरी वाली में हम अंदर से पूरा निकालेंगे उनको क्रोशिया को और इस तरह डबल क्रोशिया बुन देंगे। फिर एक छोड़ करके यहाँ पर फिर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह ये पूरी रो हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे क्या करना है वो बताऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। अगर स्किप कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए अगर आप देखना चाहते हैं तो टू एक्स पे करके देख लीजिए, लेकिन स्किप मत करिएगा। स्किप करने से फिर कोई ना कोई स्टेप आपसे छूट जाएगा और फिर आपको डिज़ाइन समझ में नहीं आएगी। तो इसीलिए ये देखिए इस तरह इसको पूरी रो कंप्लीट करना है। चलिए मैं कंप्लीट कर ले रही हूँ। अब देखिए ये वाली पूरी रो कंप्लीट हो गई है। अब दूसरी रो में हम अपना ये ऑरेंज कलर लगाएंगे।
यहाँ पर ये देखिए ऐसे लिया और इसी में उनको ऐसे फंसा लिया, कोई गांठ लगाने की ज़रूरत नहीं है और ये अच्छे से फंस जाएगा। फिर उसके बाद हम इस वाले ऊन को पीछे से इसी तरह इसी में दबाते हुए बुन लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने एक बनाया। अब ये एक जो मैंने चार बनाया था उसी में मैं यहाँ पर बीच में दो के बीच में ये चार फिर बनाऊंगी। ये ओ सॉरी, यहाँ पर चार नहीं बनाना है, यहाँ पर मैं छः डबल क्रोशिया बनाऊंगी। ये पहली वाली में मैंने चार बनाया हुआ था, दूसरी वाले में मैंने यहाँ पर छः डबल क्रोशिया एक चैन में बनाया है। और अब देखिए यहाँ पर मैंने ऊन को क्रोशिया में लिया है और ये अंदर से इसमें ऐसे फंसा करके इसे निकाल के डबल क्रोशिया बुन देंगे। तो इसको हम थोड़ा ढीला ही बुनेंगे, टाइट नहीं करेंगे। अब देखिए ये चार जो बनाया हुआ था उसी के बीच में दो छोड़ेंगे, दो के बीच में यहाँ पर हम फिर से छः डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो एक बुन लिया मैंने, ये दो बुन लिया, अब ये यहाँ पर तीसरा हो गया और ये चार, पाँच और ये छः। ये देखिए इस तरह हम यहाँ पर छः बनाएंगे। और ये फिर यहाँ पर ये देखिए ये है ना, इसमें ऐसे फंसाना है। ये बिल्कुल इजी है फ्रेंड्स, ये आप इसको बड़े आसानी से बना सकते हैं, कुछ भी नहीं है, बहुत इजी डिज़ाइन है ये। बस आप थोड़ा ध्यान से देखिए, पूरा आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पर हमने फिर से छः डबल क्रोशिया बना लिया है और ये ये वाली में ऐसे फंसा करके ये निकाल लिया। बस ऐसे ही इसको पूरा कंप्लीट करना है। तो चलिए ये वाली रो मैं कंप्लीट कर ले रही हूँ पूरी, यहाँ से पूरा। ये देखिए हमने यहाँ पर ऑरेंज वाली रो भी कंप्लीट कर ली है और ये वाइट वाला हम आधा कंप्लीट कर लिए हैं। अब चलिए थोड़ा सा फिर एक बार दिखा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पर देखिए ये छः है, तो अब हम यहाँ पर सात बनाएंगे।
चार, पाँच, छ, ये सात। यहाँ पर हम सात डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर से उसी वाले के ऊपर हम ये बीच में जो हमारा ये लाइनिंग बनती जा रही है तो उसी तरह हम इसको बनाएँगे। ये मैंने यहाँ तीन बुन लिया, ये यहाँ पर चार बुन लिया, ये हमारा हो गया पाँच। तो इसी तरह मैं ये पूरी रो कंप्लीट कर ले रही हूँ। यहाँ पर दो रो कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर वाइट भी कंप्लीट कर लिया और एक ग्रीन से कंप्लीट कर दिया है। तो ये हमारी घेर पूरी तैयार हो गई है और हमारी ऊपर की चोली और घेर यह पूरा तैयार हो गया है। अब देखिए हमें ये स्लीव्स बनाना है। तो स्लीव्स में हम यहाँ पर जितना छोड़े हुए थे, ग्यारह चैन हमने यहाँ पर छोड़ा था, तो हम यहाँ पर ग्यारह डबल क्रोशिया यहाँ पर उठाएँगे। तो इस पे हम ऐसे जैसे हम फंसा करके बनाते हैं उसी तरह हम यहाँ पर पहले एक फंदा बना लेंगे, चैन बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो चैन बना लिया है। अब ये देखिए यहाँ पर हम हर एक चैन में एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह हम यहाँ पर ग्यारह डबल क्रोशिया बना लेंगे। जी, इस तरह मैं ये पूरा यहाँ पर ग्यारह डबल क्रोशिया बना ले रही हूँ। और बनाने के बाद फिर बनाने के बाद यहाँ पर मैं इसे ऐसे सिंगल क्रोशिया से ऐसे यहाँ पर इसे जोड़ दूँगी। ये ये मैंने यहाँ पर इसे जोड़ लिया है। अब इस पर हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो दो दो रो करके मैं यहाँ पर बुनूँगी, दो वाइट से दो ग्रीन से, चार रो बुन लिया है। तो ये हमारी स्लीव्स तैयार हो गई है। अब इसी तरह हम ये दूसरे तरफ की स्लीव्स भी तैयार कर लेंगे।
ये देखिए मेरी दोनों स्लीव्स तैयार हो गई है और चार रो मैंने यहाँ पर बुना है, दो वाइट से, दो ग्रीन से। और ये हमारी ड्रेस तैयार हो गई है। अब चलिए कैप कैसे बनाना है ये मैं बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये बीस चैन बनाई हुई है और बीस चैन में मैंने यहाँ पर इक्कीस चैन बनाई है, उसमें मैंने बीस डबल क्रोशिया बनाया हुआ है और एक डबल क्रोशिया बुना है, फिर एक सिंगल डबल क्रोशिया, फिर डबल क्रोशिया, फिर सिंगल डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पर मैंने ये डबल क्रोशिया बुना है, फिर उसके बाद यहाँ पर मैंने एक चैन में तीन तीन डबल क्रोशिया बुन दिया है। तो ये हमारी फ्रिल की तरह तैयार बन गई है। तो ये हमारी कैप हो गई। और यहाँ पर हम इसको कैसे करेंगे, ये देखिए ऐसे करके और ये पूरा यहाँ से सिल देंगे। सिलने के बाद हम यहाँ पर ऐसे सुई से सिंगल ऐसे करके इसे फंसा लेंगे और खींच देंगे। तो यहाँ पर हम गांठ लगा देंगे और इस तरह हमारी ये कैप तैयार हो जाएगी। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिल लिया है। अब कैसे हमें ये ऊपर करना है, यहाँ पर हम गांठ लगा देंगे पहले, फिर उसके बाद ये यहाँ ऐसे सुई को पूरे में कच्चा कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और ये देखिए इस तरह मैंने यहाँ पर इसको सिल लिया है और इसे काट देंगे। अब अब ये हमारी देखिए कैप एकदम आसान तरीके से ये कैप बन गई है। तो शुरू में ही मैंने कान्हा जी को फ़ोटो लगा दिया था, तो आपने देखा था, बहुत ही सुंदर लग रही थी। ये मैंने 26 जनवरी के पर्पज़ से ये ड्रेस बनाई हुई है। तो ऐसे देख बनाइए, आप भी अपने कान्हा को पहनाइए। Thanks for watching.